तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? I hope आप अच्छे ही होंगे। आपने थंबनेल में तो देख ही लिया होगा, फिर भी आपको बता देता हूं कि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार Akshay Kumar की अपकमिंग मूवी Sky Force के बारे में। हम जानेंगे कि इसका न्यू रिलीज डेट क्या है, कब तक इसका टीजर आता दिखाई दे सकता है और साथ ही इसके कास्ट, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर के बारे में भी चर्चा करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, कृपया इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप हमारी नई वीडियोस का अपडेट सबसे पहले प्राप्त कर सकें। चलिए दोस्तों, अब वीडियो शुरू करते हैं। Let's start. तो सबसे पहले हम स्काई फोर्स मूवी की कास्ट के बारे में बात कर लेते हैं। इस फिल्म में हमें Akshay Kumar, Sara Ali Khan और सुनील शेट्टी मैन लीड में दिखाई देंगे। Akshay Kumar की फिल्मों में हमेशा कुछ खास देखने को मिलता है और इस बार भी उनके फैंस को एक नई और दिलचस्प कहानी का अनुभव मिलेगा। इस मूवी के बारे में कहें तो स्काई फोर्स मूवी के डायरेक्टर संदीप केवलानी हैं। संदीप ने पहले भी कई शानदार फिल्मों का निर्देशन किया है और हम सबको उम्मीद है कि वह इस फिल्म में भी कुछ अद्भुत लेकर आएंगे। अब बात करते हैं स्काई फोर्स मूवी के प्रोड्यूसर के बारे में। इस फिल्म को मैडॉक्स फिल्म्स द्वारा प्रोड्यूस किया जाएगा। प्रोडक्शन हाउस का नाम सुनते ही हमें उनकी क्वालिटी और सोच के बारे में अंदाज़ा हो जाता है। अब बढ़ते हैं स्काई फोर्स मूवी की न्यू रिलीज डेट के बारे में। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि पहले स्काई फोर्स मूवी दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन फिर कुछ कारणों से इसे पोस्टपोन कर दिया गया। मेकर्स ने अभी तक कोई न्यू रिलीज डेट भी अनाउंस नहीं की है। तो क्या हुआ, मैं हूं ना, मैं आपको न्यू रिलीज डेट के बारे में बताऊंगा कि स्काई फोर्स मूवी कब रिलीज़ होगी। तो दोस्तों, स्काई फोर्स मूवी की न्यू रिलीज डेट के बारे में कहूँ तो हमें स्काई फोर्स मूवी अब सीधा चार महीने बाद यानी रिपब्लिक डे को, जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, रिपब्लिक डे को। अगर डेट के बारे में कहूँ तो तेईस जनवरी दो हज़ार पच्चीस को। दोस्तों, मज़ेदार बात यह है कि तेईस जनवरी दो हज़ार पच्चीस को ही हमें सनी देओल की अपकमिंग मूवी लाहौर उन्नीस सौ सैंतालीस मूवी भी रिलीज़ होने वाली है। यानी एक बार फिर से हमें Akshay Kumar और सनी देओल का क्लेश होता दिखाई देगा। आपको याद ही होगा दोस्तों, ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को Akshay Kumar की ओ एम जी टू और सनी देओल की गदर टू का आपस में क्लेश हुआ था, जिसमें सनी देओल की गदर टू ने छप्पर फाड़ के कलेक्शन किए थे, लेकिन ओ एम जी टू भी हिट हुई थी, लेकिन छप्पर फाड़ कलेक्शन नहीं कर पाए। दोस्तों, एक बार वीडियो को स्टॉप कर दो और अपनी राय कमेंट में दो कि कौन सी मूवी छप्पर फाड़ के कलेक्शन करेगी, Akshay Kumar की स्काई फोर्स मूवी या सनी देओल की लाहौर उन्नीस सौ सैंतालीस। जल्दी कमेंट करो, क्योंकि ये दोनों मूवी ही देशभक्ति और दुश्मनों से देश को बचाने पर मूवी होने वाली है। एनीवेज दोस्तों, बढ़ते हैं स्काई फोर्स मूवी की मैन अपडेट पर। तो दोस्तों, स्काई फोर्स मूवी को रिलीज़ होने में चार महीने से भी कम टाइम बचा है, इसीलिए स्काई फोर्स मूवी के मेकर्स ने अक्टूबर महीने के पहले वीक में स्काई फोर्स मूवी का टीजर रिलीज करने का सोचा है। दोस्तों, अगर स्काई फोर्स मूवी की टीजर की रिलीज डेट बताऊं तो स्काई फोर्स मूवी का टीजर दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को, जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को गांधी जयंती पर जब ये पोस्टपोन्ड होने से पहले ये मूवी हमें सिनेमा घरों में दिखाई देने वाली थी, उसी दिन यानी दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को Sky Force मूवी का टीजर हमें आता दिखाई देगा। दोस्तों, तो कैसी लगी आपको ये अपडेट? मैं तो इसके लिए बहुत ही एक्साइटेड हूँ। आप इसके लिए एक्साइटेड हो या नहीं, अपनी राय ज़रूर ज़रूर कमेंट में दो। और आपको अपडेट को लेकर या कोई भी और अच्छी बुरी बात लगी हो तो कमेंट ज़रूर करिए। बाकी मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही।